Hi everyone, welcome back to shaliniclasses. First of all good evening to everyone. कैसे हैं आप सब? होपफुली अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। चलिए बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ। सभी फ्रेंड्स टाइम पर आएँ। अब चीज़ें यहाँ पर हम कर रहे हैं और पढ़ेंगे कंप्यूटर के। मैंने कंप्यूटर की एक ही क्लास अभी तक की, ये दूसरी क्लास है। लिस्ट तो बनी हुई है पर क्लासेस ही इसमें नहीं है, बट हो जाएंगी, दिक्कत नहीं है। तो पहले तो ये बताइए आप सब कैसे हैं, बढ़िया हैं? आप लोग रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, बट रिज़ल्ट तो अभी तो कोई सीन नहीं दिख रहा है, लेकिन होली तक अपडेट होगी जहाँ तक है, ठीक है। तो आप लोग जो है अब अपनी धीरे धीरे रफ्तार को बढ़ाइए और प्रॉपर तरीके से पढ़ना शुरू करिए। आपके आठ पेपर हैं, आपको पेपर देने हैं सारे वन बाय वन करके। आपके पचास नंबर के जो हैं वो देखिए, सिलेबस एटलीस्ट देखे रहिए ताकि चीज़ें आपकी क्लियर रहें और आप बढ़िया कर पाएँ। अभी आप जुड़े हैं मेरे साथ, यहाँ पर हम लोग का ये तीसरा सेशन है, तीसरा सेमेस्टर है, जहाँ पर हम लोग फिर से एक साथ मिलकर और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। दो सेमेस्टर हमने कर लिया, एक का रिजल्ट देख लिया, एक का रिजल्ट आएगा आपका जल्दी ही, लेकिन थर्ड की भी तैयारी अब शुरू कर दीजिए। तो यहाँ पर आप जुड़े हैं मेरे साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए, लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिए। एक प्रकार से आज करने वाले हैं कंप्यूटर की दूसरी क्लास, जहाँ पर एक बढ़िया टॉपिक है जिस पे हमें कई सारे प्रश्न आएंगे, तो हमें देखना होगा। इस बार के जो कंप्यूटर हैं वो थ्योरेटिकल टाइप के हैं, फंडामेंटल सेक्शंस में बहुत कम आएगा, तो कोई बहुत प्रॉब्लम आपको इस सेमेस्टर में कंप्यूटर को लेकर नहीं होने वाली है, ठीक है। तो तैयार हैं आज की इस क्लास के लिए, आइए देखते हैं। हम यहाँ पर कर रहे हैं कंप्यूटर की क्लास का एक टॉपिक है आई सी टी सी, ठीक है, आई सी टी सी। अब ये, अब इसमें है ही क्या, ये आई सी टी क्या है, इसके बारे में परिभाषा है, काम क्या है, महत्व क्या है, ऐसे कई सारी चीज़ें हैं जो आपको थ्योरेटिकल तरीके से आपके शॉर्ट्स में, वेरी शॉर्ट्स में आएंगी ही आएंगी। साथ ही साथ आपको ये ध्यान में रखना है कि इनके एम सी क्यूज़ भी छोटे छोटे बनते हैं। तो ट्वेंटी फाइव नंबर का पेपर है, एज यूजुअल जैसे होता है वैसे ये भी होगा। तो एक क्लास मैंने आपको दी थी और ये दूसरी है, तो हम लोग यहाँ पर करते हुए आगे बढ़ते हैं। क्लियर है? देखिए अब यहाँ पर पहले तो सबसे पहले फुल फॉर्म जानेंगे। जैसे आपको पता है कि कंप्यूटर में शॉर्ट कीज़ या जो भी और चीज़ें होती हैं, कई सारे प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, तो इस बार भी आपसे ये चीज़ें पूछी जाएंगी, तो आपको यहाँ पर थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर है आई सी टी का पूरा नाम है इंफॉर्मेशन और संचार प्रौद्योगिकी, ये हिंदी का फुल फॉर्म है। तो एक क्वेश्चन आपको जैसे ही आपने पढ़ा एम सी क्यू आपको तुरंत यहाँ पर मिल गया, वेरी शॉर्ट में भी आ सकता है। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में फुल फॉर्म आपको तैयार रखना है, तो ये भी आपको पता है, बहुत अच्छा है। आपका इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी आपको पता है, बहुत अच्छा है। नहीं पता है तो समझिए, पढ़िए, सीखिए, चीज़ें जानिए, तो चीज़ें आपके लिए आसान होती जाएंगी। आईसीटी का पूरा नाम इंफॉर्मेशन और संचार प्रौद्योगिकी है, ये हिंदी का सेक्शन का है। Information and communication technology English में है। तो फुल फॉर्म हमें दोनों तरीके से आना चाहिए। इस क्लियर? आगे आइए।
देखिए इसमें क्या है, यह एक बहुविकल्पी शब्द है जिसे सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रयोग किया जाता है। हम इसको इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन, सूचना आपके इंफॉर्मेटिव चीज़ है, इन्फो से है, नॉलेज से है, संचार का मतलब क्या है कि कम्युनिकेशन से है। तो एक ऐसे रेलेवेंट एरिया से ये कनेक्टेड है जिसमें कंप्यूटर है, इंटरनेट है, सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर है, व्यक्तिगत कंप्यूटिंग के जो उपकरण होते हैं, नेटवर्क्स होते हैं या जो और भी संचार के प्रौद्योगिकी की चीज़ें होती हैं उनको इसमें यूज़ किया जाता है, उनको इनमें ऐड करके या इनके साथ इन्वॉल्व करके चीज़ों को किया जाता है। तो ये आपको फुल फॉर्म ये पता होना चाहिए और साथ ही साथ इनके साथ क्या-क्या चीज़ें और यूज़ होती हैं या इनके इन्वॉल्विंग में और क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए ही। क्वेश्चन बनेगा, प्रश्न बनेगा, करना होगा। चीज़ें काफ़ी सिंपल है, ईजी हैं, शुरुआत में प्रॉब्लम्स होगी बट धीरे धीरे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, चैप्टर्स क्लियर होंगे तो वो चीज़ें भी कॉन्सेप्ट क्लियर सो होते जाएंगे। क्लियर है? ठीक है। तो पहले कुछ कुछ नई चीज़ें हैं, ये फर्स्ट सेमेस्टर में नहीं था, आपके थर्ड में है, तो ये चीज़ें आपको फुल फॉर्म और ऐसी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी और ये दिमाग में करना कि इस बार संचार का, टेक्नोलॉजी का और कम्युनिकेशन का, ये सारी चीज़ों से संबंधित क्वेश्चन ज़्यादा है इस सेक्शन में। क्लियर? देखो इतना तो मैंने आपको क्लियर बता दिया, यहाँ तक सभी को क्लियर भी हो गया। आगे बढ़ते हैं। आजकल आईसीटी से यहाँ पर है समाज में, सोशल एरियाज़ में, आपके बिजनेस में, सरकारी क्षेत्र में जो गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं वहाँ पर बहुत ही व्यापक रूप से इसका यूज़ हो रहा है। बहुत ही एक बहुत ही ह्यूज अमाउंट में कह सकते हैं कि हम इनको बहुत यूज़ कर रहे हैं। इस, इसको यूज़ का आप कोई काम यूज़ कर रहे हो या कोई आप डिवाइस यूज़ कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो उससे क्या होता है, चीज़ें आपकी सुगम होती हैं, ठीक है, आसान होती हैं, हर बहुत ईज़िली हो जाती हैं, बहुत स्मूथली हो जाती हैं, आप उसमें काफ़ी एक्टिव भी हो जाते हो, काफ़ी आप बहुत ही बढ़िया तरीके से खूब आपको वो चीज़ें आने लगती हैं, आप सुरक्षित तरीके से उन चीज़ों को देखने लगते हो। तो कई सारी चीज़ें हैं जो आपको इसमें देखने को मिलती हैं और होती हैं। तो हम टेक्नोलॉजी है या आर्टिफिशियल है, एआई है, एमएल है, कुछ भी है, ऐसी चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं या इनकी हेल्प ले रहे हैं, तो उससे हमारे वो काम काफ़ी आसान और बहुत ही प्रोडक्टिव वे में हमें फिर आउटपुट्स मिलते हैं। इसलिए हम ऐसे टेक्नोलॉजी को समय के साथ अपने काम में यूज़ करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अब हमसे पूछा जाता है कि आई सी के, आई सी के कभी कभी आपको ऐसा नॉर्मली पूछ लेगा, तो आई सी टी के काम क्या होते हैं, आई सी टी से आप क्या समझते हैं, आई सी टी का क्या प्रयोग होता है, क्या इनका महत्व होता है, क्या इनके नुकसान होते हैं, कोई दो नुकसान बताइए, कोई चार महत्व लिखिए, इनके उद्देश्य बताइए। तो ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो आईसीटी से संबंधित आपको आएगी। फुल फॉर्म सबसे पहले आएगा, हिंदी में भी आएगा, इंग्लिश में भी आएगा। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब हमने परिभाषा तो देख ली, मतलब हमने एक मेजर टॉपिक को समझा कि हाँ ये चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं, ये फुल फॉर्म होता है, एक नंबर का भी हो गया, दो का भी हो गया। अब हमसे दूसरा क्वेश्चन एक दूसरा बनता है कि आईसीटी के काम क्या होते हैं।
ठीक है, इनका वर्क क्या होता है, इनको जो हम यूज़ कर रहे हैं उससे क्या चीज़ें होंगी, तो आप लिखेंगे information and communication technology ICT के कार्य विभिन्न क्षेत्रों में होते हैं। हम इनको किसी एक स्पेसिफिक या पर्टिकुलर सेक्शन या एरिया में नहीं यूज़ करते, हम इनको बहुत जगह यूज़ करते हैं जहाँ पर ये क्या करते हैं, ये एक ऐसे टेक्नोलॉजी के उपकरण होते हैं जहाँ पर कम्युनिकेशन बढ़िया होता है इनकी हेल्प से, और हम अपने बहुत प्रौद्योगिकी एरिया में भी इनका खूब यूज़ करते हैं जिससे इन्फॉर्मेशन संचालित होती है, इन्फॉर्मेशन इधर से उधर पास की जाती है, इन्फॉर्मेशन ट्रेवल होती है, इन्फॉर्मेशन के साथ और भी डॉक्यूमेंट्स भी आसानी से शेयर होते हैं, स्टोर भी किया जाता है और प्रोटेक्टिव भी रखा जाता है। तो इसके और भी बहुत सारे काम हैं जो मैं आपको वन बाई वन करके बताऊंगी। कभी-कभी इनके कामों से, जैसे ये काम के बारे में आपको पता है आईसीटी क्या है, आईसीटी क्या है, आपको जब इसकी परिभाषा पता है तो इनके काम से या इनसे संबंधित आपको एमसीक्यूज़ बन जाएंगे। ठीक है, थ्योरी में ही एमसीक्यूज़ बन के आते हैं, तो थोड़ा सा जो चीज़ें थ्योरेटिकल हैं लेकिन उसको समझना है तो थोड़ा सा क्लास को ढंग से समझते हुए चलिए और रिपीट भी करिए, तभी आपको चीज़ समझ में आएंगी। अब इनके काम की बात करते हैं तो सबसे पहला काम है संचार, कम्युनिकेशन। ठीक है, ये टेक्नोलॉजीज़ है जिनको हम यूज़ कर रहे हैं, देख रहे हैं, सीख रहे हैं, तो क्या है, हम इसमें कम्युनिकेशन हमारा अच्छा हो रहा है, हम एक बढ़िया संचार कर पाए। आईसीटी के उपकरणों का यूज़ करके लोगों के बीच में संचार सुविधा जो है उनको प्रदान करना, जो कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है वो उनमें हेल्प करना। ईमेल है, चैट है, ईमेल हो रहा है, हम लोग मेल भेज रहे हैं, आप मुझे भेज रहे हैं, मैंने आपको अपना ईमेल आईडी भी दिया हुआ। आपका संचार का टॉपिक क्लियर हुआ, चीज़ें समझ में आई। वैसे ये संचार का जो टॉपिक है सब मतलब शब्द से ही चीज़ें पता चल रही हैं कि कम्युनिकेशन क्या होता है या इसमें हम क्या करते हैं। ठीक है, क्लियर? कोई प्रॉब्लम? लिखने को आएंगे, काम लिखने को ज़रूर आएंगे, तो ये आपको आना ही आना चाहिए, इसलिए ध्यान में रखते हुए काम करिए। आगे बढ़िए। दूसरा इनका जो यूज़ है वो सूचना प्रबंधन का है, मतलब इन्फॉर्मेशन को मैनेजमेंट करना। आप इन्फॉर्मेशन क्या होती है जानते हैं, मैनेजमेंट क्या होता है जानते हैं। तो कहते हैं कि आईसीटी सिस्टम जो ये सेटअप है पूरा, ये व्यवस्थित करने में काफ़ी हेल्प करते हैं, चीज़ों को मैनेज करने में, पाइपलाइन करने में, शेड्यूलिंग करने में, रीशेड्यूलिंग करने में, एक अरेंज वे में चलने में, step by step follow up करने में ये आपकी हेल्प करते हैं। चीज़ें आप में से ऑर्गेनाइज हो जाती हैं, आप जिससे संग्रहित सूचना को प्रबंधित, आपने कुछ चीज़ें स्टोर करके रखी हैं, हम स्टोर करके रखते हैं, लेकिन जब देखिए ये आपका कबर्ड कबर्ड होता है, ठीक है, तो आपने उसमें ढेर सारे कपड़े भर दिए हैं, ऐसे ही भर दिए, आपने उसको ओपन किया, सारा कपड़ा गिर गया, और वही आप ऑर्गेनाइज रखते हैं तो चीज़ें आपको आसानी से मिल भी जाती है और सही भी रहता है। तो सेम वैसे इसमें भी होता है कि चीज़ें हमने जो स्टोर करके सेट करके पहले से रखी हुई हैं, कलेक्ट करके या जो भी चीज़, तो जब वो चीज़ें अरेंज वे में रहती हैं, ऑर्गेनाइज वे में रहती हैं, तो चीज़ों को मैनेज करना, हैंडल करना, और जब ज़रूरत पड़े तब यूज़ कर लेना, वो काफ़ी हेल्प मिलता है। तो ये चीज़ें कंप्यूटर में बहुत मदद करती है, क्योंकि हमारे कंप्यूटर में कहीं गाना रखा है, कहीं मूवी रखी, कहीं कुछ रखा है, कहीं कुछ रखा है, कहीं उस फोल्डर में कुछ है, इस फोल्डर में, तो ये सब चीज़ें मैनेजमेंट में इन्हीं सारी टेक्नोलॉजी की हेल्प से हो पाती। ये डाटाबेस सिस्टम है जो डेटा एनालिटिक्स की चीज़ें होती हैं, इन्फॉर्मेशन होती हैं, उनको स्टोर करने का माध्यम होता है, जहाँ पर चीज़ें काफ़ी बढ़िया तरीके से स्टोर होती है, काम हमारा बहुत ही स्मूथली रन करता है। तो दो काम मैंने आपको बताया, एक संचार का बताया कि कम्युनिकेशन करने, ईमेल करने, वीडियो कॉलिंग करने, सोशल मीडिया से कांटेक्ट करने, वेबसाइट को रन करना, इन सारी चीज़ों में बहुत हेल्प होती है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा जानकारी मिलती है, बहुत हेल्प मिलती है, चीज़ों को आप कर पाते। दूसरा आपका सूचना प्रबंधन भी काफ़ी अच्छा हो पाता है। तो ये चीज़ें आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दो सेक्शन हो गया, दो मैंने बता दिया, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दो टर्म्स आपके हो गए। फिर आप देखते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का भी काम इनकी हेल्प से काफ़ी बढ़िया होता है। आईसीटी कंपनियां होती हैं, ये प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करते हैं, क्योंकि हम जो काम अच्छे से कर पा रहे हैं या स्मूथली रन हो रहा है, चीज़ें हो रही हैं, तो डेवलपमेंट हुआ है, उसके ऊपर काम हो, उसकी हेल्प से हुआ है। विभिन्न क्षेत्रों में उपयोग के लिए बहुत सारे ऐप्स हैं, प्रोग्राम ऐसे बनाए जाते हैं जिससे ऐप से चीज़ें ईजी हो जाती हैं। आप ऐप रख रहे हो, डाउनलोड कर रहे हो, उसे यूज़ कर रहे हो, आप बहुत सारे प्रोग्राम्स को कर रहे हो, वेबसाइट में आप ज्वाइन हो रहे हो, काफ़ी चीज़ें होती हैं जो हर डिवाइस के लिए अलग-अलग होती हैं और उससे हमारा हर तरफ काम आसान और बेहतर बनता हुए हमें दिखाई देता है। ठीक है, समझ में आई बात? यहाँ तक क्लियर है? बेसिक बेसिक टर्म्स है। अब जैसे आपको एमसीक्यूज़ बन रहा है तो एमसीक्यूज़ में मालूम है यही जो आपके ये टॉपिक्स बड़े-बड़े हाईलाइटेड है, यही ऑप्शंस में देगा, आदि करके देगा, ऑल करके देगा, कोई एक देगा, तो आपको वो चीज़ें टिक आउट करनी होगी। नेक्स्ट यहाँ पे जो वर्क है वो नेटवर्किंग का है। आईसीटी से जुड़े बहुत सारे उपकरण, टेक्नोलॉजीज़ हैं, प्रोटोकॉल्स हैं, रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनका यूज़ हम नेटवर्किंग में करते हैं क्योंकि हम उसे प्रोटेक्ट वे में चलाते हैं। ठीक है, प्रोटेक्शन होता है, डेवलप की जाती है। वायरलेस नेटवर्किंग है, स्विचिंग है, राउटिंग है, सोर्सेज है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम आईसीटी की हेल्प में ऐसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट हार्डवेयर्स को यूज़ करते हैं, उनसे हमारी चीज़ें प्रोटेक्टिव भी रहती है और हमारा काम आसान भी हो जाता है। यहाँ तक बात समझ में आई या नहीं? सिंपल है, बेसिक है। तो ऐसे जो बड़े-बड़े ये हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं, इन की टर्म्स को भी याद रखना है, क्योंकि जब दो नंबर का प्रश्न पूछे तो उसके अंदर भी आपको दो तीन लाइन लिखनी होगी, और जब आपसे सिर्फ नाम नाम पूछे तो आपको भी पॉइंट पॉइंट करके नाम लिख देना है। तो उससे आपको एक नंबर और दो नंबर क्वेश्चन में डिफ्रेंशिएट रहेगा कि एक नंबर क्वेश्चन में कितना लिखना है, दो नंबर में कितना लिखना है। ठीक है, बात समझ में आई? उम्मीद है समझ में आ रही है क्योंकि आप लोग समझदार हैं बहुत। आगे बढ़ते हैं। एक इनका काम है वेब डिज़ाइनिंग और डेवलपमेंट का भी। वेब डिज़ाइनिंग भी बहुत होती है क्योंकि बहुत सारे ऑटोमेशन टूल होते हैं, मैनुअल टूल होते हैं, जिनका लोग बेहतरीन यूज़ करते हैं अपने काम को बेहतर, अच्छा, सुंदर, टिकाऊ, बेस्ट बनाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें, जैसे मैं आपको ये आज, आज ना आप तीसरा सेमेस्टर मेरे साथ पढ़ रहे हैं, तो ये चीज़ें तो कॉपी में भी लिखी जा सकती हैं ना।
लेकिन मैं बहुत सारी साइटों से, मतलब मैं अब ये गूगल स्लाइड पे बनाती हूँ, ठीक है, मैं गूगल स्लाइड पे यूज़ करती हूँ और गूगल पे ही रखती हूँ, अपने सिस्टम में भी एटलीस्ट नहीं रखती। तो ये चीज़ें क्या हैं, एडवांसमेंट है, आप यूज़ कर रहे हो। मैं आपको यहाँ पे इस तरह की वर्चुअल कलरफुल नोट्स फिगर्स के साथ अलग अलग फॉन्ट में अलग चीज़ों के साथ हाईलाइटेड करके दिखाती हूँ। तो लिखने वाली नोट्स, ये नोट्स काफ़ी बेहतरीन लगती, दिखता भी क्लियर है, समझ में आ रही है बात है। तो क्या है, अब हम टेक्नोलॉजी के साथ चल रहे हैं, उसको यूज़ कर रहे हैं और उसमें चीज़ें क्या हो रही, ईजी हो रही। ऐसे नोट्स बनाना करना काफ़ी आसान। अब मैथ की नोट्स ऐसे नहीं बन पाते, उसको लिखना पड़ता है तो उसमें दिक्कतें होती हैं, कभी उसमें साफ दिखाई नहीं देता, कभी कुछ प्रॉब्लम्स होती है, ठीक है। और ये करना भी आसान है कि ये सिस्टम मैं कहीं भी ली हूँ, फटाफट मैंने देखा, ये अरेंज किया, चीज़ें हो गई। लेकिन मैथ को बाकायदे बैठ के सॉल्व करना पड़ा, इसीलिए मैथ की क्लासेस आगे पीछे भी होती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी। तो ये बेसिक हो गया। अब वेब डिज़ाइनिंग और डेवलपमेंट का काम क्या होता है, तो ये भी देख लो, हम इनकी हेल्प से ये भी करते हैं। वेबसाइट में बहुत सारे वेब्स के ऐप बनाना, ठीक है, बहुत सारे ऐप बनाना, उनको डेवलप करना, उनके और जो काम है उन चीज़ों को भी देखना। एच टी एम एल का काफ़ी उसमें यूज़ किया, एच टी एम एल एक लैंग्वेज है, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, C S S को यूज़ करना, जावा स्क्रिप्ट को, बहुत सारे फ्रेमवर्क्स को यूज़ करना, बहुत सारे उसमें टूल्स को यूज़ करना, ग्राफिक डिज़ाइन वगैरह करना, इंटरफेस डिज़ाइन को बनाना जहाँ से यूज़र इंटरफेस हो रहा है। तो ये कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं छोटी छोटी जो आपको ध्यान में रखते हुए काम करनी होगी कि क्या है, कैसे है, क्या चीज़ें हो रही हैं, नहीं हो रही, कैसे आप वेबसाइट पे उन चीज़ों को यूज़ कर रहे हो, कैसे आप उसको बढ़ा रहे हो। तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, तभी आप उस चीज़ में अच्छे से काम समझ पाओगे। एक इनका काम है डिजिटल सुरक्षा, साइबर सिक्योरिटी। ये भी आईसीटी की हेल्प से काफ़ी प्रोटेक्टिव वे में होता है और काफ़ी बड़े स्केल पे भी होता है। आईसीटी के विशेष अधिकारों के द्वारा सूचना और डाटा की सुरक्षा ध्यान रखना है, मतलब जो इन्फॉर्मेशन है, जो भी चीज़ें हैं वो काफ़ी बढ़िया तरीके से चलती हैं और हम इन्फॉर्मेशन को बहुत ही ठोस से, गवर्नमेंट की कोई ऑर्गेनाइजेशन है और कुछ प्रोटेक्ट करके बहुत करना है तो वहाँ पर भी हम ध्यान रखते हैं ना इन चीज़ों का कि चीज़ें हैक ना हो जाएँ, प्रॉब्लम्स में ना पड़ जाए, कोई चीज़ लीक ना हो जाए, क्योंकि गवर्नमेंटल के गवर्नमेंट के जो प्रोजेक्ट है वो सारी चीज़ें बहुत ध्यान में रख के छुपा कर करनी होती हैं ताकि प्रॉब्लम्स ना क्रिएट हो या इन्फॉर्मेशन ना लीक हो, क्योंकि हर जगह हर जगह कुछ ना कुछ दिक्कतें हैं। तो हम इनकी हेल्प से उन चीज़ों को बहुत अच्छा करते हैं। एआई के बारे में यहाँ पर है, एआई और मशीन लर्निंग में आईसीटी में एआई और मशीन लर्निंग का यूज़ जो है वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में किया जाता है, डिफरेंट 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 एरिया में करते हैं और सुविधाओं में भी बहुत यूज़ करते हैं, जिससे ये चीज़ें हमारी काफ़ी इन्हेंस होती हैं, आगे बढ़ती हैं और सीखने में बहुत मदद मिलती है। देखिए चीज़ें हैं बहुत आसान, लेकिन आपको ना कुछ चीज़ समझनी होगी कि एग्जैक्टली इसमें है क्या और करना क्या है। आईसीटी एक प्रकार से मालूम है सिर्फ टेक्नोलॉजी ही है जो समय के साथ बनाई गई और समय के लिए बनाई गई ताकि आपका जो काम है वो आसान हो और वो ईजी हो। उसके बेसिस पे आप अपने काम को बेहतरीन कर पाइए जो आप नहीं कर पा रहे थे या आप जो डिले करके कर रहे थे या उतनी आसानी से नहीं हो रहा था, उन कामों को और बेहतरीन तरीके से करने के लिए सारी चीज़ें आपके लिए बनाई गई हैं, जिससे हर क्षेत्र में यूज़ किया जाता है और हर क्षेत्र में काम को आसान बनाया जाता है। तो ये चीज़ें कंप्यूटर से संबंधित है, कंप्यूटर्स में ज़रूरी होता है और कंप्यूटर की ही मदद से ये सारी चीज़ें हो पाती हैं। कोई ऐप बन रहा है तो कोडिंग हो रही है, सिस्टम पर हो रही है, तो आपको ये सब चीज़ें इसीलिए समझाई और बताई जा रही हैं कि कैसे आप इनको यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पर आपको उसकी हेल्प मिलेगी बेहतरीन तरीके से। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई सभी को? क्लियर कॉन्सेप्ट एकदम। अब फटाफट क्लास को लाइक करिए। चलिए क्विक ईच एंड एवरीवन, क्योंकि मंदिर में आने है तो घंटी ज़रूर बजानी होगी। पुराने वाले रास्ते में फिर हमें आना है, करना है क्लास जम के, तो लाइक भी होना चाहिए। ठीक है, होपफुली कि मैं अच्छे से हर चीज़ करवा पाऊँगी, जितना हो पाएगा अपनी तरफ से प्रयास ज़रूर करूँगी कि आपकी चीज़ें हो जाएँ। ठीक है, थोड़ा अप एंड डाउन चलते रहते हैं तो हो नहीं पाती हैं, प्रॉब्लम हो जाती ना, काम इतने ज़्यादा वर्कलोड हो गए हैं, इसलिए मैं बोलती हूँ कि प्लान बी भी लेके चलो, पढ़ो भी खूब बढ़िया, देखते भी रहो और भी काम देखते रहो। ठीक है, चलें आगे, आइए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्या है यहाँ पर। आईसीटी का महत्व क्या है। अब इनकी आपको लिखने को ऐसा सिंपल आएगा कि आईसीटी के कोई महत्व बताइए, कोई पांच महत्व, कोई तीन, तो जब पढ़े होंगे पता होगा तभी तो बता पाएंगे कि ऐसे ही बता लेंगे। इसीलिए कहती हूँ पढ़ो थोड़ा जम के। ठीक है, देखो अब इनका कहाँ पर यूज़ है, तो वही सेम चीज़ें हैं। आप इनको यूज़ कम्युनिकेशन में कर रहे हो, आप इनको डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजी के साथ, डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस के साथ खूब बढ़िया तरीके से आप इनकी मदद ले रहे हैं। जैसे आप किसी को भी ईमेल कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं, वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, सोशल मीडिया पे काफ़ी चीज़ें बता सकते हैं, वेबसाइट के थ्रू, फोरम्स के थ्रू, ब्लॉग्स के थ्रू से बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट लगेंगी और उसकी हेल्प से आप कर सकते हैं। जैसे क्या होगा कि दूरियां भी कम हो जाएंगी, काम भी आपका आसान हो जाएगा और वो चीज़ें अटैचमेंट भी बनी रहेंगी, इन्फॉर्मेशन भी लीक नहीं होगी, बहुत हेल्प मिलती है। तो ये संचार में सबसे अहम भूमिका आपका कौन निभाता है? आईसीटी। क्लियर? चलो आगे देखते हैं। लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्लास पसंद आएगी, आप लोगों के फीडबैक्स मिलेंगे तो चीज़ें और बढ़िया होंगी। अब व्यवसायिक उपयोग में, बिजनेस में कैसे हम इनको यूज़ कर रहे हैं, तो व्यवसायिक दुनिया में हम इनका बहुत अच्छे से महत्व पड़ता है, जिनके माध्यम से हम कंपनियां जो चल रही हैं वो प्रॉपर रन कर रही हैं, इनकी ही हेल्प से हम बिजनेस एनालिटिक्स में काम कर रहे हैं, ग्राफ्स बना रहे हैं, डेटा को रिकॉर्ड कर रहे हैं, नेटवर्क से जुड़े हुए हैं, मार्केटिंग को भी देख रहे हैं, एड्स को भी देख रहे हैं, ई कॉमर्स साइट पे भी अपनी नज़र को बनाए हैं, डेटा को भी स्टोर करके, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। हम तो एनालिसिस बढ़िया करते हैं ना, उनको देखेंगे, फिगर आउट करेंगे, उन पे काम करेंगे, जहाँ पे प्रॉब्लम्स होगी उनको भी फिगर देखेंगे, फाइंड आउट करना, मैनेज करना, बनाना, तो मतलब एक डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग सोर्सेज में हम इनको बहुत बेहतरीन यूज़ करते हैं। फिर हमारे पढ़ाई लिखाई के भी शिक्षा के क्षेत्र में भी है, बहुत महत्वपूर्ण योगदान इनका रहा है। जैसे ऑनलाइन क्लास आज आप देख रहे हो, हम आप लोग, हम कहाँ हैं, आप कहाँ हैं, और कैसे कैसे कितने सारे स्टूडेंट्स आते हैं, क्लास लेते हैं, करते हैं, छात्रों को बेहतर अवसर भी मिल रहा है, चीज़ें अच्छी भी हैं, बुरी भी हैं, ठीक है। वेबसाइट्स हैं, एप्लीकेशन है, ऑनलाइन क्लासेस प्रॉपर बहुत सारी चल रही हैं, बहुत सारे लोग बड़ी बड़ी क्लासेस कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े एग्जाम की तैयारी भी इसकी हेल्प से कर रहे हैं। तो पढ़ाई के भी एरिया में बच्चों को काफ़ी हेल्प अब मिल रही है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चीज़ें आपको देखनी होगी, समझनी होगी, काम करना होगा, ठीक है। फिर देखो हेल्थ वगैरह के सिस्टम में आईसीटी के उपकरण से स्वास्थ्य सेवाओं में भी काफ़ी यूज़ हो रहा है। कोई हेल्थ रिकॉर्ड इलेक्ट्रॉनिकली कोई वे है, ठीक है, फिगर आउट करना है, और रेडिएशन के थ्रू कुछ है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू है, या कहीं दिखा कर कुछ भी है, तो बहुत सारी चीज़ें आप एक्सरेज वगैरह होते हैं, बहुत सारे अल्ट्रासाउंड्स होते हैं, बहुत कुछ होता है, आप देखते हो। वह एम जो है क्या कहते हैं, बहुत सारे एक्सरेज हैं, एम वो जो एम आर आई होती है वो होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो इन सब का भी बहुत इसमें अहम रोल होता है। फिर आप कहते हैं सोशल इम्पैक्ट है, समाज में भी इनका काफ़ी बदलाव लाया गया है। सो लोगों को अच्छी चीज़ें भी दिखाई गई हैं, जो लोगों के दिमाग में वही पुरानी चीज़ें चल रही हैं उनको भी बदलने का काम किया गया है। आप गवर्नमेंट की साइटों से बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन लोगों को दे रहे हैं, सिखा रहे हैं, बता रहे हैं। तो ये एक एनवायरनमेंट चेंजिंग का भी काम हम इसकी हेल्प से करते हैं। कोई चीज़ कभी वायरल होती है तो बहुत रैंडमली वायरल होती है, ठीक है, तो इसके थ्रू भी आप ऐसे एप्लीकेशंस को यूज़ करके लोगों में अच्छी चीज़ें और जो गलत बातें फैले उनको रोक सकते हैं, बता सकते हैं, जानकारी दे सकते हैं, तो काफ़ी हेल्प आपको मिलती है, ठीक है। फिर आप सुरक्षा है, सिक्योरिटी के पर्पज़ से भी काफ़ी कुछ यूज़ करते हैं हम इनको। बहुत जगह पे अलग अलग डाटा हैकिंग जो हो रही है, अपराध हो रहे हैं, तो ये भी जैसे होते तो सिस्टम के थ्रू ही है, लेकिन पकड़ा भी इनको इसी के थ्रू जाता है। तो ये मतलब आपको उस वे में भी काफ़ी हेल्प करते हैं। देखो लेने के ऊपर आप निगेटिव लो या पॉजिटिव लो, ऐसे हम यहाँ पर आपकी क्लास करें तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जो यहाँ पढ़ने आते हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो यहाँ पे बातें करने, कुछ ऐसे हैं जो फालतू की बातें बोलने आते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको एकदम बढ़िया समझ, कुछ ऐसे हैं जिनको दुश्मनी निकालनी रहती है मेरे से। ये चीज़ें होती हैं ना, तो सबका अपना एक माइंड सेट होता है, जिसको जो पसंद आता है, जिसको जो समझ में आता है, ठीक है। और वैसे भी समझदार आप बहुत ज़्यादा हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आज की क्लास करना चाहेंगे अब हम ओवर। ऐसे छोटे छोटे जो क्लासेस, छोटी नहीं है फिलहाल के बड़ी है, ट्वेंटी मिनट्स के लगभग हो रही है क्लासेस। आप लोग देखिए, पढ़िए। अब आपको वन बाई वन करके सेक्शन की क्लासेस आपकी मिलेंगी, चीज़ें होंगी, जितना मेरे से पॉसिबल है मैं ज़रूर करूँगी। टाइम पर आओ, पढ़ो आप लोग। टेन पी एम पर आपकी क्लासेस मैं कर रही हूँ, इसको आप लोग सुबह भी देख सकते हैं जो रात में नहीं देखते हैं। समय पर आइए, देखिए, सीखिए, समझिए। तब तक के लिए bye bye, take care, see you soon, keep smiling.